आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार बारती नौसेना को मिलेगी ताकर डिफेंस, एक्सरसाइज, सीव, विजल वाइस की हुई शुर्माद और यह में डेंगू से मरने वालों का बड़ा आगड़ा 150 से ज्यादा लोग बुखार से हैं पीडित गाजियाबाद में हाईवे पर हुआ सलक खासा हासे में एक की हुई मौन नमस्कार आप देखने प्राइम टीवी में हूं मनिश बड़ारिया शुरुआत करते उतर प्रदेश की खपरों से उतर प्रदेश के मुख्मंतरी योगी अधित नात ने लखनों में आयोजी सीम आवास यूजना काईकरम में हिस्सा लिया जहां सीम योगी ने लावार्तियों के घरों की चाबियां सौपी जहां उन्होंने 49,000 लावार्तियों के घरों की चाबियां मिली हैं तो इसी दोरां सीम योगी ने काईकरम में कहा कि हमारा सौभाग्य है कि जन जाती गौरव दिवस के अफसर पर मुक्रिमंतरी अवाज योजना के लाबारतियों को 905 करोड रुपए से अधिक सौगात उपलब्त करा जा रही है जिसके लिए मैं आप सभी को हिदे से बढ़ाई देता हूँ और यह जिले में डेंगू से मरने वालों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है बता दें कि अब तक डेंगू से मरने वालों की संख्या साथ के पार हो चुकी है और इस बुखार से पीड़तों की संख्या एक सो पचास के पार हो गई है वहीं सो शया अस्पताल में डिकेट डेडिकेट अस्पताल वा कंट्रोल रूम इस्थापित किया गया बदायू में कस्भा अलापूर में थाने वाले चौराए पर बाबू जी कल्यान सिंग द्वार का भूमी पूजन किया जाएगा इस दोरान बीजेपी के कई नेता भिवा मौजूद रहेंगे वहीं पर इस कायकरव में मुक अच्थती के तौर पर सैकारता मंतरी बियल वर्मा बीजेपी जिला अध्यक्स शामिल होंगे चनकारी के मुताबिक भूमी पूजन को लेकर सभी तयारियां कर ली गई है इस दोरान पर स्वारता करते हुए पत्कारों से बाचीत में कहा कि मैंनपुरी से डिंपल यादो ही जीतेंगी मैंनपुरी अपने आप में एक ऐसी सीट है जो नेता जी के नाम से जानी जाती है और उनकी विरासत है और वो सही हातों में जाएगी ऐसा मेरा मानना है लेकिन मेरा ये मानना है कि ये उप्चनाव वैसे दो सब्ता पक्षका होता है लेकिन मैनपूरी अपने आप में एक ऐसी सीट है जो नेता जी के नाम से जानी पहचानी जाती है और ऐसे में उप्चनाओ महम नहीं रखता जनरल सेंडी एलेक्शन में भी मैनपूरी पर उसका असर नहीं पढ़ने वाला वो उनकी विरासत है और उनकी विरासत सही हाथों में ही जाएगी क्या दावा कर रही है आपके हिसाब से हैं? मैं मांती हूँ कि वहाँ पर साइकिल बहुत तेजी स्थ दोड़ेगा और रामपूर में? रामपूर में भी वैसा ही रिजल्ट्स आएगा क्योंकि वहाँ पर आजाकम्साहम ने बहुत लंबे अंतराल तक अपनी जिन्दगी के बहुत महित्पूर वक्त दिया है और वो एक बहुत पढ़े लिखे राजनेता हैं जो अपने कद उमने जो बनाया है वो उनकी शेली के हिसाब से है रामपूर में भी हम भी वहाँ पर दोड़ेगी वर्दोवी में नगर पालिका की लापरवाई का एक मामला सामने आया है पुलन शेर के अनूप शेर थाने में तैनार पियाडी के जवानों ने होंगाट और पियाडी में भरती कराने के नापर लाखों की ठगी आरोप लगाया है जानकारी के मताबिक आर्थ सिक्षित बिर्ज़गारों से तीस-तीस सदार की वसूली की गई है जिसका वीडियो शोशल मीडिया पे वारल हो रहा है वहीं पर इस वीडियो में वारल होते ही SSP ने संग्यान लेते हुए जांच के आदेश दे दिये मना आपर से आए हैं पोस्क सुलज पर मखेना दिवाई तैसिल क्या हुआ है कि मेरे साथ गए कि और श्रन ऐसे आठ लोगो से पोस्ट सुरजबुर मकेना तैसिल डिवाई से यहां आया हूँ एजा है कि हमसे दो साल पहले करीवन रुपे लिये थे कफिल पंडी जी सरमाजी ने वह जिरोली के रहने बाले हैं उन्होंने बोला था हमसे पैसे लिये थे कि हम तुमारा डेड़ महीने में ही काम करा देंगे लेकिन आज बीच महीने हो गए प्यार्डी में काम करा देंगे लेकिन आज तक उन्होंने ना तो हमान नौकरी लगवाई और पैसे बापिच दिये हम जब उनके पास पैसे मांगने जाते हैं तो आज कल आज कल कहते हैं और हम फ़ोण करते हैं तो फ़ोन पर हमें धंकी दे इसको लेकर आपके बास क्या जनकारी है और इनके विरुद क्या कारवाई की गई है मैंने जी मैं आको बता दो देवाई कोटवाली में अंगार तेनाथ ता जहाँ आठ शिक्टों से रुग बेवाजाना से तीची सजारुपे की थागी की है जिसमें की कल जनकार बुलेंट पर के सिलुक कुमार के पासमोंटे उन्होंने जाद के आदेश दे दी गई है और थगी के आरूपियों को अभी तब कोई पकड़ हुई हो पाहिए उनकी अब लोगों पर काजी तक कोई का रवाई निक लिए जी विसार इस ख़बर पर जुड़ने के लिए अब को धन्यबाद राइबरेली में नगर पालिका परशद का चुनावी बिगुल बजने वाला इसी को लेकर कॉंगरेस कमिटी की ओर से लगातार समाजी कारियों से अपनी पहचान बनाने वाले अमीन पठान और उनके भाई अरशद पठान ने अपना पहला कॉंगरेस कमिटी संजन संपर्क कारेले खोल कर पूरे कॉंगरेस कमिटी में खलवली मचा दिये अभी तक कमिटी ने किसी भी प्रत्यासी को कोशिद नहीं किया है चुना यूवा चेहरा और यूवा सोच होने के कारण पठान भाई अपने आपको कॉंगरेस कमिटी का प्रवल दावेदार मान रहे हैं तालिस साल से इंद्रा गांधी जी के साथ 18 साल की उम्र से काम के सुरुवात की प्रिसंजय गांधी जी के साथ रहे राजू गांधी जी के साथ काम किया सीला काहुल जी के साथ काम किया कैप्टन सतील शर्मा जी के साथ काम किया और आज सोनिया गांधी जी और बेटी विंका गांधी जी राहुल गांधी जी के साथ काम करते करते और तालिस साल का जीवन बेद लिया पार्टी ना तो बदली है लग ठोड़ी है और नास्था में तहीं कमी आई एक चाल जो थी शुरुवात की वही आज भी है राइबरेली जिली के गुर बकश गंज थाना च्छेत में एक मैला ने थाने में जाकर दबंगों के खिलाब शिकायद दश कराई है जनकाली के मताबिक मैला ने पुलिस को बताए कि उसका पती मशली पकल कर लोट रहा था तब ही दबंगों ने रास्ते में रोक कर बूरी तरह से मार पीटा और बजलाल वहीं पर बेहोशों के जमीन पर गिर पड़ा आनन फानन में घायल को नजदी की अस्पताल ले जाए गया जहां इस्तिती नाजुक बनी हुई थी नाजुक इस्तिती को देखते हुए जिलास्पताल रिफर किया गया जहां पर उनका इलाज चल रहा है अदमी इसको नहीं चीना है जिसने मारा इस नहीं चीन पाया तेकिन जह संकर गोड़ पर खड़े थी इसको चीना है कोई रंजिश थी क्या देख संकर से किस लिए इसलिए कि जह संकर को भटो लए लिया इसलिए मरवाते हुई जिसने महारा जानते हैं उनको आपपर? वह उच्छा कि कहा तुम्हारा नाम का मताम दिला तो निमाने ने कि मारे के भी जब दोसराद में देखा कि आ रहा तो हमको धिली चले तो तुम्हार पराने वाले जो शंकर है वहां बड़े नहर में महजूद से बैखे थे इनकी कोई दूर आपकी आपसे दुसमनी थी किया? मैंने वुक्ता भट्टा मानिक हमको जिया उसी दिन सनीटर को आग पड़ी है तो वर ने उनकारी होने पर तहसील में हलकम बच गया मामले में SDM ने मुकदमा दर्ज कराया जाने का आदिश दिया SDM ने के निदेश पर नाजिर ने मामले में कोटवाली पुलिस को तहरीर दी है पुलिस ने तहरीर के अधार पर मामले में मुकदमा दर्ज करते हुए आरोपी कर्मचारी को खिरासत में ले लिया है वहीं फाले के दस्ताविजों के बाद अब विभाग के पास उन वलता मिली है और पुलिस ने अवेद गुटकाक फैक्टरी का खुलासा करते हुए दो अब्युक्तों को गिरफतार किया है बता दें कि गिरफतारों के पास से पुलिस ने चार बोरों सुपारी और च्छे बोरा मिशित तमाकु के साथ दो इलक्टरोनिक गुटका बनाने वाली मशीनों को भी परामत किया है वह इस बात का खुलासा पुलिस अधिक शक्ट ने प्रेस कानफरेंस में किया गजयबाद में मोदी नगर में थाने के पास मेरट डिली हाईवे पर सुबह सवेर एक सड़क हास्ता हो गया जानकारी के मताबिक तेजगती से आ रही बस ने टेंपो को जोड़ा टकर मार दी जिसमें कई लोग हायल हो गया जिनने इलाज के लिए अस्पताल भेजा गया है वहीं इस हासे में एक व्यक्ति की मौके पर मौत हो गई मौके पर पहुंची पुलिस मतक कि शिनाक्त में जुटी हुई है अचानक बता नि बस ने मारा जे किस लमारा ओटो से बाहर गिर के लिए ओटो से बाहर गिमने के बाद फिर कोई होसे तो ओटो में थे इरिक्षा में थे ओटो में थे ओटो कहां से आ रहा था ओटो तो सीगरी से आ रहा था लेकिन मैं दिली पारग से बैटी ती आप कहां जा रहे थे मैं पर्तापूर जानी थी पर्तापूर में सर्विस करती में अच्छा किस चीज में देव शिरी फैक्ट्रिय है महां धागा बनता है कि कितने लोग थे टेंपू में टेंपू बहरा हुआ था प्राइबरेली में नगर पालिका के चुनाओं में वार्ट के अरक्षन को लेकर अब आपती भी दर्ज होने लगी है आपती करकरताओं ने अरक्षन का हवाला देते हुए जाती इस जनसंक्या को अधार बनाया है वार्ट नमबर तीन से सुमिछ सुनकर ने डियम को प्रातना पर्द देकर बताए कि मली इन बस्ती में रहने वाले डली समाज के सबसे ज़्यादा मद आता है इस लाके में लगबग 35 प्रशद दली थें इसलिए यहां की सबसद की सीड भी ऐसी होनी चाहिए लेकिन उन्हें बैकवर्ड कर दिया गया गुरू नानक नगर के आरक्षन पर आपरती जाहिए करते हुए इसरार एहमद सबसद ने डिडियम को लिखित पत देकर आपरती दर्श कराई कर दिया गया है सामान फिर दूसरे नंबर पर आता है तीसरे नंबर पर बैकवर्ड आता है और उसके लिए उन्हों ने बैकवर्ड कर दिया ताकि जो है सामान जो है कि हम लोग आया है ग्यापन देने के लिए जिला अधिकाली मौजिया के पास आरक्षन को लेकर क्या मापन नंबर तीन जहां पर 34.58 परसंट एससी रहते हैं उसको कर दिया गया है बैकवर्ड गुर जब दिया असी परसंट लोग यहां पर गन्नल भाउट शेथ के लागे में रहते हैं ख़बर रायब रेली से जहां प्रताबगर राजमार्ग पर दर्दनाख हासा हो गया है तेजर अफ़तार में आ रही अन्हें ट्रक ने बाइक सवार को टकर मार दी है जिससे कार चाला क की मौके पर ही दर्दनाख मौत हो गई और कार में बैठी महिला समय चार बच्चे गंबी रूप से घायल हो गए हैं जिनको इस्थानी लोगों की मदद से इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराए गया अब और कि अब एक काफी कहीं पर स्रलोन से से रिफड होके आये है तो उसमें से एक काफी सीरियस थी महिला उनको प्राइमरी उप्चार देके उनको केजेमियो लखनो भेज दिया गया है ट्रॉमा सिंटर और दूसरे तारिक हैं 40 साल के उम्रत है उनको ब्रॉडडड लाय गया है और तीन चार बच्चे थे जिनका प्राइमरी उप्चार करके उनको घर वेज दिया गया है फिलाल उतर प्रिदेश की खबरों बस इतना है देश प्रिदेश की ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी नमस्कार प्रॉडड़ पुष्पार